हम हाई पर पहुंचे हुए हैं और अब लोगों में डर बस यही है कि थकावट कहीं आ ना जाए और अब यहाँ से कितना ऊंचा जाएगा, मिड कैप स्मॉल कैप में इतनी रैली आ चुकी है और कितनी जाएगी। ये सवाल कुछ हमने पिछले हफ्ते भी एड्रेस किए थे, लेकिन लोगों को इस हफ्ते कुछ उम्मीद ऐसी थी कि बाजार में कंसोलिडेशन या नियर टर्म कंसोलिडेशन या एक थोड़ी सी मुनाफा वसूली दिखाई दे सकती है। क्या ऐसे संकेत आपको मिल रहे हैं?
कविता जी, एक वॉरेन बफेट ने एक लाइन सबको बताई थी कि भाई मैंने पैसा कैसे बनाया। उन्होंने बोला मैं कुछ नहीं करता, मैं आराम से बैठा रहता हूँ। I buy fear and I sell greed.
Buy fear,
मैं डर खरीदता हूँ और मैं जब लालच आता है बेचता हूँ।
तो मतलब और गिरेगा और गिरेगा, इस डर में आप खरीद लो।
कविता जी, STOCK MARKET की एक बहुत पुरानी कहावत है, good news and good prices they don't come together. तो जब माहौल ख़राब होता है प्राइस अच्छी होती है, और जब माहौल अच्छा होता है प्राइसेस हमेशा ख़राब होती हैं। तो इस समय जो माहौल है वो बहुत अच्छा है, मैक्रोज अच्छे हैं, फ्लोज बहुत अच्छे हैं, पार्टिसिपेशन बहुत अच्छा है और पोर्टफोलियो गेन्स बहुत अच्छा है। तो जो मौसम है इस समय बहुत सुहाना है, मगर आपको हमेशा खरीदारी सेल में करनी चाहिए, which is that you should always buy a raincoat in monsoon. जब फ्लिपकार्ट की सेल लगती है, जब अमेजोन की सेल लगती है, इंडिपेंडेंस डे की सेल आने वाली होती है, जब आप खरीदारी करते हैं तो STOCK MARKET में भी वही करना चाहिए। मगर वो जो सेल लगती है वो ख़राब मौसम में या ख़राब माहौल में लगती है, मगर इस समय ऐसा डर नहीं है, सेल भी नहीं है।
बिल्कुल, अभी तो पर अभी सेल भी नहीं है,
सेल लगती है जब न्यूज़ ख़राब होती है, जब माहौल ख़राब होता है, जब मैक्रो में संकट आता है, और जब बेचने का समय होता है जब कोई डर नहीं लगता है। Bull markets always climb a wall of worry and they will come down on the ray of hope.
hmm हम्म
तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मार्केट ख़त्म हो गया है, मगर हम नियर टर्म बात कर रहे हैं।
हाँ,
नियर टर्म एक महीना से तीन महीने की हम बात कर रहे हैं।
हाँ, बिल्कुल नियर टर्म
तो मेरे हिसाब से इस समय आपको लेज़ी होना चाहिए। अगर आप लार्ज कैप स्टॉक्स में इन्वेस्टेड हैं तो लेज़ी होना चाहिए, कुछ नहीं करिए।
कुछ नहीं करे।